हमारी गुरुमा के दर्शन को सांचा दर्बार कहा जाता है सांचा इसलिए कि यहां आकर हर भक्त सब कुछ भूल कर सिर्फ और सिर्फ भक्ती में लीन हो जाता है परमात्मा तक पहुँचने का भक्ती ही एक मात्र रास्ता है सच्ची भक्ती के लिए दिल का सच्चा होना बहुत ज़रूरी है हमारी गुरुमा जी ने बताया के पैसे से भी अनमोल क्या है सच्चे दिल का मोल क्या है यूं तो दुनिया में करोडों जीव रहते हैं पर आया दर्द जो समझे उसे इनसान कहते है बारिश का मौसम है कोई भक्त भीग ना जाए इसलिए हमारी गुरुमा जी ने गरीब भक्तों को छाता बाट कर भक्तों को इनसानियत का पाट पढ़ाया हमारी प्यारी गुरुमा जी को बच्चों से बेहत लगाव है बच्चे तो भगवान का रूप होते हैं गुरुमा दर्शन में आने वाले बच्चों के साथ बच्चों की तरही खेलती है भक्त सच्ची आस्था के साथ इस दर पे आते हैं वो आते तो खाली हाथ हैं लेकिन जाते हैं बहुत कुछ लेकर गुरुमा एक एक भक्त को पास बुला कर उनको अपना आशिरवात देती है जो भी हो फल इत्यादी उनको प्रसाद के रूप में देती है ये प्रसाद भक्तों के लिए अमरित के समान होता है भक्त अपने आप में धन्ने हो जाते है पिछले बीस वर्षों से ये अविरल धारा इसी प्रकार बहती जा रही है यहां आने वाले भक्तों के लिए लंगर का इंतजाम भी भक्त ही करते हैं और भक्तों के द्वारा ही सेवा भी की जाती है हमारी प्यारी गुरुमा जी को भक्त इतना प्यार क्यों करते हैं? हम देवी माजी से आठ नौ साल से जुड़े हुए हैं और जब से जुड़े हुए हैं तब से सब अच्छा ही अच्छा हुआ है हम फैनाशली बहुत ही वीक हो गए थे देवी माजी की कृपा से उनके ग्यान से उनके आशिरवाद से देहिमा ने हमें उस उंचाई तक लेके गए और अभी तक हाथ पकड़ा हुआ है ऐसा नहीं है कि परिशानिया नहीं आती है परिशानिया आज आती है और आके चली जाती है देहिमा जी की एंट्री लाइफ में ऐसे मोर पे थी कि अगर वो नहीं होते तो आज हम पतानी कौन से ट्राक में होते हैं तो इस तही ट्राक पे लाना, रूट्स को स्ट्रॉंग करना डेफरेंट्ली देमाजी से मिला हमको भक्ती के तरफ जुगावण डेफरेंट्ली देमाजी के वचे से हुआ है पैसे की बार, आज से देमाजी ने एक पैसा नहीं मागा जो चड़ाया, जो चड़ाया इन पर देमाजी ने दिया ही है और जो किना सुचा उससे बहतर ही दिया, उससे जादा ही दिया मेरा नाम अनू है, मैं एक खिन्नर हुआ और मुझे पिछले दो साल से देमाजी ने अपने गल्ले लगा या आने से पहले मैं कुछ भी नहीं थी कुछ भी नहीं था मेरे पास, आज जो अच्छे कपड़ी भी पैंग रहे हैं उनकी बढ़ दो एक खिन्नर को गल्ले लगा के प्यार देना बहुत बड़ी बात हैं हमारे घर वाले भी हमको अपना नहीं मानते हैं वो हमको अपना मानते हैं कल्यूग में हम धन्य हैं कि हमें भी ऐसी ही सच्ची और पूजनिय सत्गुरू श्री राधे गुरु माजी का सानित्य मिला है और उनके मार्क दर्शन, ज्यान और भक्ती की कृपा से हम क्या हमारी आने वाली पीडियां तक कृतग्य रहेंगी